ये कहानी है सूर्य के सूर्योदय की। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं SKY यानी कि सूर्य कुमार यादव की, या फिर आसमान जैसी ऊंचाई तक सफेद बॉल को पहुंचाने वाला ऐसा cricketer जो बनारस की तंग गलियों से cricket को अपने साथ लेकर बड़ा हुआ, जिसके जहन में बचपन से तेंदुलकर उसी तरह बस गए थे जैसे बनारस में भगवान शिव। एक ऐसा cricketer जो महज किताबी शॉट्स के लिए नहीं बल्कि स्टेडियम के चारों तरफ बॉल को किसी भी एंगल पर मारकर बाउंड्री तक पार करने की कैपेसिटी रखता है। एक ऐसा cricketer जिसे आज भारत के मिडिल ऑर्डर की रीढ़ की हड्डी भी कहा जा सकता है, क्योंकि कई बार जब भी भारत का टॉप ऑर्डर थोड़ा सा हिला है तो ऐसे में SKY के फियरलेस अंदाज ने cricket टीम को जीत की गारंटी दी है। लेकिन आज हम जिस 360 डिग्री को देख रहे हैं, उस सूर्य का क्रिकेटिंग करियर और इंडियन टीम में उनका सिलेक्शन कितना लंबा और कठिन रहा है, ये कोई भी नहीं जानता। कैसे रणजी खेलने के 11 साल बाद तक भी इस बेहतरीन टैलेंट को भारतीय टीम में मौका नहीं मिला था, लेकिन जब मौका मिला तो नीली जर्सी में उसने एबी डिविलियर्स की याद दिला दी। एक वक्त ऐसा था जब किसी को नहीं लगा था कि रणजी टीम में डेब्यू के 11 साल बाद उसे इंडियन टीम में खेलने का मौका मिलेगा। सफर मुश्किलों से भरा हुआ था। कोई कहता कि तुम में डिसिप्लिन की कमी है तो कोई कहता कि तुमसे ना हो पाएगा। सूर्य कहते थे, जितनी ज्यादा मैं मेहनत करूंगा उतना ही ज्यादा कंसिस्टेंट बनूंगा और किसी न किसी दिन मुझे मौका जरूर मिलेगा। और मौका मिला तो उसकी उम्र हो चुकी थी 31 साल। अब ऐसे में आमतौर पर नए खिलाड़ी सिलेक्ट होकर आते हैं। उनके बारे में कहा जाता है कि नए जोश से भरे युवा खिलाड़ी हैं, लेकिन सूर्य ऐसा नहीं था, क्योंकि उन्होंने जिस उम्र में डेब्यू किया उसी उम्र के लगभग सारे सीनियर खिलाड़ी टीम में थे। इसीलिए उनके नाम के आगे लोगों ने 31 साल के युवा बल्लेबाज कहकर भी मजाक बनाने की कोशिश की। अगर चंद लाइनों में उनके भीतर cricket के सफर को समझे तो सिर्फ सोचने को ही नहीं मिलता, तमन्ना का शेर दो कदम आपको भी उठाने पड़ते हैं। ऐसा ही कुछ सूर्य कुमार यादव के लाइफ में भी हुआ था। दोस्तों, आपने देखा ही होगा कि फटाफट cricket में कई ऐसे चेहरों को मौका दिया जिन्हें कम वक्त में देखते ही देखते स्टार बनने में देरी नहीं लगी। ऐसा ही कुछ SKY के साथ भी, क्योंकि फर्स्ट क्लास cricket के बावजूद उनका नाम शायद ही किसी को पता रहा होगा। लेकिन जब किसी को अपने खेल, हुनर और हौसले का परिचय देने का मौका मिल जाए और वो सफल हो जाए तो उस नाम पर सूर्य कुमार यादव कहते हैं, क्योंकि आज SKY जो भी है, जहां भी है, उन्हें आईपीएल टी ट्वेंटी cricket ने ही पहुंचाया है। लेकिन आज इंडियन टीम में उनकी जरूरत क्यों नहीं है? अब इस बात को समझे तो भारतीय cricket का टॉप ऑर्डर दुनिया का सबसे मजबूत माना जाता है। रोहित शर्मा, शिखर धवन, virat kohli, केएल राहुल के जैसे प्लेयर्स का ग्रुप 2013 के बाद से भारतीय टीम की टॉप पोजीशन पर जमे हुए हैं। जहां टीम का टॉप ऑर्डर की ताकत है, वहीं भारत का मिडिल ऑर्डर लंबे समय से सिरदर्द बना हुआ है। 2015 में मिडिल ऑर्डर में कई खिलाड़ियों को आजमाया गया, लेकिन कोई भी यहां पर जम नहीं पाया। और ये तभी से है जब से टीम में रैना, धोनी, युवराज जैसे खिलाड़ियों ने cricket को अलविदा कह दिया है। अब उनका ऑप्शन ढूंढते हुए भी बीसीसीआई के पास कुछ भी सब्सटेंशियल नहीं था, लेकिन भारत के लिए खेलने का इंतजार लगातार लंबा होता जा रहा था। इस होनहार खिलाड़ी का नाम है सूर्य कुमार यादव, जिनके बारे में कई पूर्व cricketer ये तक कह चुके थे कि इन्हें भारत के लिए लिमिटेड ओवर की टीम में जरूर होना चाहिए। इसलिए आईपीएल में लगातार शानदार प्रदर्शन कर रहे सूर्य कुमार यादव 2022 में ऑस्ट्रेलिया दौरे पर जाने वाली टीम इंडिया में शामिल होने की पूरी संभावना थी। यहां तक कि उनके रोल मॉडल सचिन तेंदुलकर और बाकी के तमाम क्रिकेटर्स ने सूर्य कुमार के अभी तक टीम इंडिया में सिलेक्ट नहीं होने पर सवाल भी खड़े किए थे, क्योंकि भले ही आम लोगों में सूर्य कुमार फेमस नहीं थे, लेकिन cricket की दुनिया में वो पहचाने जाने लगे थे। वैसे तो वो करीब 15 साल से फर्स्ट क्लास cricket खेल रहे थे, लेकिन आखिरी बार जब बीसीसीआई पर हर तरफ से दबाव बनने लगा तो इंग्लैंड के खिलाफ खेले जाने वाले सीरीज में उन्हें शामिल करना पड़ा और इस तरह 30 साल की उम्र में पहली बार टीम इंडिया में सिलेक्ट होकर उन्होंने इतिहास रच दिया। इसके बाद 14 मार्च 2021 को सूर्यकुमार ने नरेंद्र मोदी स्टेडियम में इंग्लैंड के खिलाफ अपने पहले इंटरनेशनल टी ट्वेंटी मैच में डेब्यू किया। हालांकि उन्होंने इस मैच में बल्लेबाजी नहीं की, लेकिन अभी दुनिया को SKY को देखना बाकी था और उन्होंने दिखाया भी। और अपने दूसरे मैच में उन्होंने जोफ्रा आर्चर की बाउंसर पर जैसे ही छक्का लगाया तो लोगों को समझ में आ गया कि ये खिलाड़ी टीम के लिए कितना बेहतर साबित होने वाला है। इस तरह अपनी तूफानी पारी में उन्होंने 31 गेंदों में नाबाद सत्तावन रन बनाकर धूम मचा दी थी, जिसके बाद से जब भी उन्हें टीम में खेलने का मौका मिला है वो हमेशा बेखौफ होकर खेले हैं। और ऐसा शायद इसलिए क्योंकि उन्होंने अपने जीवन में इतना cricket खेल लिया है कि अब उन्हें cricket का मैदान घर जैसा लगता होगा। और जिसका ताजा एग्जाम्पल हांगकांग के खिलाफ उनकी कोहली के साथ मिलकर खेली गई बेहतरीन पारी है, जो आगे भी याद रखी जाएगी। लेकिन उनके करियर की बात करते हुए उनके शुरुआती cricket को इग्नोर किया जा सकता है, जिसकी शुरुआत 2010 में हुई, जब सूर्य कुमार यादव को cricket में पहचान मिली, जब उन्होंने फर्स्ट क्लास cricket मुंबई के लिए खेला। दिल्ली के खिलाफ नवासी गेंद पर तिहत्तर रन बनाकर चर्चा में आए। 2010 में सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में अंडर बाईस हजार से भी ज्यादा रन बनाए। 2011-12 में सूर्य कुमार का सिलेक्शन रणजी के लिए हुआ, जिसमें उड़ीसा के खिलाफ दोहरा शतक लगाकर सूर्य कुमार ने अपनी प्रतिभा का लोहा मनवाया। इसके बाद आईपीएल 2012 में पहली बार मुंबई इंडियंस ने उन्हें खरीदा और 2013 तक वो मुंबई इंडियंस की टीम का हिस्सा बने रहे। फिर उसके बाद 2014 में केकेआर से जुड़े और वो मुंबई इंडियंस के खिलाफ 20 गेंदों में 5 छक्कों की मदद से उन्होंने सत्तावन रन बनाए। केकेआर को जीत दिलाने में इनका बड़ा रोल रहा और जिसके बाद वो केकेआर के उप कप्तान बने। उनके बेहतरीन परफॉर्मेंस को देखते हुए बाद में वो फिर से साल 2018 में तीन दशमलव दो जीरो करोड़ की भारी रकम देकर उन्हें खरीद लिया गया, जिसके बाद सूर्य कुमार यादव ने 2019 और 2020 में आईपीएल में मुंबई के लिए शानदार प्रदर्शन किया। वो भी ऐसा साल 2019 में उन्होंने एक सीजन में 424 रन बनाए, तो अगले साल 2020 में 145 की बेहतरीन स्ट्राइक रेट से 480 रन ठोक डाले, जिसने पूरे इंडिया में उन्हें एक अलग पहचान दी। और आज SKY इंडियन टीम की मिडिल का सबसे बेहतरीन दावेदार माना जाता है और जहां वो किसी भी सिचुएशन में फंसी इंडियन टीम को जीत तक ले जाने का काम कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको सूर्य कुमार यादव की बैटिंग कैसी लगती है और बतौर प्लेयर आपको वो कितना पसंद है, आप कमेंट करके हमें जरूर बता सकते हैं। और साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। Thanks for watching.